क्या आप लोगों को ऐसा लगता है कि किडनी स्टोन हर किसी को नहीं होता? ये तो सिर्फ उनको होता है जो अल्कोहल लेते हैं, सिगरेट लेते हैं या कम पानी पीते हैं। अगर आपको सिर्फ इतना पता है तो आपकी इन्फॉर्मेशन बिल्कुल गलत है, क्योंकि किडनी स्टोन की प्रॉब्लम किसी को भी हो सकती है। ये सिर्फ उन लोगों को नहीं होती जो अल्कोहल, सिगरेट पीते हैं या कम पानी पीते हैं, बल्कि ये प्रॉब्लम बॉडी में और भी तरीके से होती है। तो आज की वीडियो इसी पर बेस्ड है। आज हम जानेंगे किडनी स्टोन की प्रॉब्लम क्यों होती है और किडनी स्टोन की प्रॉब्लम से आप लोग कैसे बच सकते हो। तो आज की वीडियो सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए, यूट्यूब में आप लोग वीडियो इन्फॉर्मेशन लेने के लिए नहीं देखते, इन्फॉर्मेशन तो आप लोग गूगल से भी ले सकते हो। आप लोग देखते हो ताकि आप लोगों के जो डाउट हैं वो क्लियर हो सके, वो भी बिल्कुल आसान भाषा में। तो सिर्फ आपका ध्यान उपाय पर नहीं होना चाहिए, बल्कि आपका ध्यान इस बात पर भी होना चाहिए कि इस प्रॉब्लम से कैसे बचा जा सकता है, आप लोग ऐसी कौन-कौन सी गलतियां कर रहे हो जो आपको नहीं करनी है। I hope इस वीडियो के द्वारा आप लोगों में साइंटिफिक टेम्परामेंट जनरेट हो, यानी किसी भी बात को आप लोग आंख बंद करके मत मानिए, उसके पीछे के लॉजिक को समझने के बाद ही उस बात को फॉलो करिए, राइट? तो चलिए आज के टॉपिक को शुरू करते हैं और जानते हैं किडनी स्टोन के बारे में। इस बात की गारंटी हमारा चैनल लेता है कि इस वीडियो को देखने के बाद और जो गलतियां आप लोग कर रहे थे उसे सुधारने के बाद आप लोगों को किडनी स्टोन की प्रॉब्लम होने के चांसेस 90% तक कम हो जाएंगे। देखिए, किडनी स्टोन की जो समस्या है ये इतनी डेंजरस नहीं है कि आपकी जान चली जाए, लेकिन अगर आप लोगों ने इसे सही टाइम पर ट्रीट नहीं किया तो आपकी प्रॉब्लम ज़रूर बढ़ सकती है। देखिए, ये बेसिक नॉलेज तो सभी के पास होगी कि हमारा शरीर 70 से लेकर 72% तक पानी से बना है, यानी आप ये समझ लीजिए कि पानी आपकी बॉडी का बेस है। और जब इस बेस में थोड़ा बहुत भी डिस्टर्बेंस आता है, यानी इसमें थोड़ी बहुत भी कमी आती है, तो इसका डायरेक्ट इम्पैक्ट आपकी बॉडी की सफाई पर पड़ता है। आपकी बॉडी उतनी अच्छे से साफ़ नहीं हो पाती जितना उसे होना चाहिए था, और इसका असर किडनी पर भी पड़ता है, लीवर पर भी पड़ता है और बॉडी के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट पर पड़ता है। तो अगर 1% भी अगर आपकी बॉडी में पानी की कमी हो जाती है तो आपका चेहरा डल नज़र आता है, आपकी किडनी अच्छे से सफाई नहीं कर पाती और आपकी बॉडी में टॉक्सिन की मात्रा बढ़ने लगती है। टॉक्सिन यानी गंदगी की मात्रा बढ़ने लगती है, राइट? तो पानी तो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें तो कोई कमी करनी ही नहीं है। यानी दिन भर में आपको अपनी बॉडी को अच्छे से हाइड्रेट तो करना ही करना है, राइट? तो ये तो हुआ एक पार्ट जो कि आप लोगों को जर्नली पता है, लेकिन इस कहानी में एक और विलन है, वो है आप लोगों की बैड हैबिट।
आप लोग जो खाना खाने के तुरंत बाद पानी पीते हो, जिससे आपका खाना पड़े पड़े सड़ने लगता है और ये अनडाइजेस्टेड फूड आपकी बॉडी में रहकर बहुत सारे टॉक्सिन को रिलीज़ करता है, यानी आपकी बॉडी एक बार फिर से अच्छे से साफ़ नहीं हो पाती। तो ये भी एक कारण है किडनी स्टोन का। अगर आप लोग इस बात को डायरेक्ट समझोगे तो ये बात आपको समझ में नहीं आएगी, लेकिन अगर आप इस लॉजिक को डीपली समझने की कोशिश करोगे तब आपको पता चलेगा कि इस आदत की वजह से आपकी बॉडी के अंदर गंदगी बढ़ रही है और यही गंदगी अगर सही से साफ़ नहीं हो पाती तो ये स्टोन का रूप ले लेती है। तो ये भी एक प्रॉब्लम है किडनी स्टोन के पीछे। और जैसे किसी मूवी को सुपरहिट कराने के लिए बहुत सारे विलन होना इंपॉर्टेंट है, ठीक वैसे ही किडनी स्टोन की प्रॉब्लम को क्रिएट करने के लिए आप लोगों की कोई एक गलत आदत नहीं होती। आप लोगों की ऐसी बहुत सारी बैड हैबिट मिलकर किडनी स्टोन की प्रॉब्लम को क्रिएट करती है। अच्छा, आप लोग एक बात बताइए, आपको जब भी यूरिन पास करने की अर्ज होती है, यानी जब भी आपको ऐसा लगता है कि वॉशरूम जाना चाहिए, आप लोग कई बार इसको इग्नोर कर देते होगे, राइट? चाहे वो काम की वजह से हो या मोबाइल देखने की वजह से हो या कोई भी रीज़न हो सकता है, लेकिन आप लोगों की आदत यूरिन को होल्ड करने की रहती है और ये गलत आदत की वजह से ही आप लोगों में किडनी स्टोन की प्रॉब्लम का रिस्क बढ़ जाता है। तो ये भी एक रीज़न है किडनी स्टोन का। इसके अलावा कई बार आप लोग नॉलेज की कमी होने से ऐसे फूड को अपनी डाइट में शामिल करते हो जिसमें ऑक्सीलेट की मात्रा हो या हाई कैल्शियम डाइट को भी आप लोग फॉलो कर देते हो और बॉडी को इतने कैल्शियम की ज़रूरत नहीं होती और जिसका बर्डन अगेन आपकी किडनी पर पड़ता है। आप लोग जो हाई प्रोटीन डाइट लेते हो, इसका भी इम्पैक्ट आपकी किडनी पर पड़ता है। किडनी को और भी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है टॉक्सिन को बाहर निकालने में, तो इससे भी आपकी किडनी वीक हो जाती है और अच्छे से अपना काम नहीं कर पाती। देखिए देखिए देखिए, सबसे पहले तो आप लोग ये जानिए कि किडनी का काम क्या है। देखिए, किडनी आपकी बॉडी में खून को साफ करती है, यानी खून को फिल्टर करती है। आपकी बॉडी में जितने भी टॉक्सिन होते हैं उसे बाहर करती है यूरिन के साथ, यानी जो यूरिक एसिड आपकी बॉडी के अंदर एक्स्ट्रा होता है, किडनी उसे भी यूरिया के फॉर्म में बाहर करती है। लेकिन जब किडनी वीक होने लगती है तो वो अपना काम अच्छे से नहीं कर पाती, जिसकी वजह से आपकी बॉडी में बहुत सारी गंदगी जमा हो जाती है। तो ये जितने भी हमने आपको कारण बताए हैं, उन सब के पीछे एक कारण है, आपकी बॉडी में गंदगी का जमा होना। आप लोगों ने अक्सर लोगों को ये कहते हुए सुना होगा कि प्रॉब्लम के अंदर ही उसका आंसर छुपा होता है। यही बात हमारी बॉडी के साथ भी लागू होती है।
आपको इतने सारे कारण से ये तो पता चल गया कि आपकी बॉडी में जब जब गंदगी बढ़ेगी इसका इम्पैक्ट आपकी किडनी के फंक्शन पर पड़ेगा और किडनी का फंक्शन अगर अच्छे से वर्क नहीं करेगा तो किडनी स्टोन का रिस्क बढ़ जाएगा, राइट? तो इस पूरे प्रोसेस को सॉल्व करने के लिए आपको अपनी बॉडी को साफ रखना होगा। आप कितनी भी औषधि लें, कोई भी दवाइयाँ लें, उससे कुछ नहीं होगा जब तक आपकी बॉडी साफ नहीं होगी। आपने अक्सर लोगों से ये कहते हुए सुना होगा कि एक बार हम लोग स्टोन निकाल देते हैं, स्टोन फिर से बन जाता है। वो इसीलिए बनता है क्योंकि वो लोग अपनी आदत नहीं सुधारते, वो सिर्फ स्टोन को बाहर निकालते हैं। आपको ये नहीं करना है। अगर आप लोग प्रॉब्लम को परमानेंटली सॉल्व करना चाहते हो तो आप लोगों को अपने लाइफस्टाइल को बदलना होगा। अगर आप लोग सेडेंट्री लाइफस्टाइल फॉलो कर रहे थे, यानी एक ही जगह पर बैठे रहते थे, फिजिकल एक्सरसाइज बिल्कुल नहीं करते थे, तो ये सब करना रोकना होगा। आपको योग को फॉलो करना चाहिए, फिजिकली एक्टिव रहना चाहिए। आपकी जो भी हॉबी हो आप उसे फॉलो करिए। अगर आपको डांस करना पसंद है तो डांस करिए, अगर आपको स्विमिंग करना पसंद है तो स्विमिंग करिए, ताकि आप फिजिकली एक्टिव रहें। देखिए, बॉडी का जितना मूवमेंट होगा आपकी बॉडी में ब्लड फ्लो उतने ही अच्छे से हो पाएगा और जितने अच्छे से आपका ब्लड फ्लो होगा आपकी किडनी अपना काम अच्छे से कर पाएगी, राइट? तो आई होप आप लोग इसके पीछे का लॉजिक समझ गए होंगे। इसके बाद आपको कोई भी डाउट नहीं होगा किडनी स्टोन को लेकर। देखिए, अब तक तो हमने जो भी जाना वो सब वो तरीके हैं जो किडनी स्टोन होने से बचा सकते हैं, लेकिन अब हम ये जानेंगे कि किडनी स्टोन होने पर आपकी बॉडी के अंदर कौन से सिम्टम नज़र आते हैं, यानी कौन से ऐसे लक्षण से पहचानें कि हमारी किडनी में स्टोन हो गया है।